So, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rahul Gupta और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BARC के 2020 के interview गाइडेंस के बारे में, ठीक है। यहाँ पर कैसे हमको प्रिपेयर करना है इसके बारे में मेरे पास काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो मैंने सोचा कि आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया जाए। तो ये जो वीडियो होगा आपका स्पेशली instrumentation स्पेसिफिक होगा, क्योंकि मैं खुद instrumentation से पास आउट हूँ और मैंने उसी स्ट्रीम में interview दिया है। तो अगर आप अदर ब्रांच के स्टूडेंट्स हैं तो आप भी यहाँ पर एक ओवरव्यू के लिए आप यहाँ पर इस वीडियो को देख सकते हैं, अदरवाइज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। सो, इस बार का जो आपका BARC है उसका अभी जो आपका डेट्स आया है वो फर्स्ट ऑफ दिसंबर से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर के बीच में इंटरव्यूज़ होना है। और instrumentation पीपल के लिए जो डेट्स मुझे पता चली है वो 18, 20, 22 एंड 24, ठीक है। BARC मुंबई में आपका क्या होना है, ऑफलाइन interview होना है, कोविड के टाइम है बट स्टिल आपका ऑफलाइन वहाँ पर interview होने वाला है, ठीक। तो अब इसमें मैंने पहले भी दो वीडियोस बना चुका हूँ मैं इसके ऊपर, जहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशन किया है एंड जनरल एक ओवरव्यू के बारे में बात की है, बट स्टिल मेरे पास कुछ और नए क्वेश्चंस आए थे तो उससे रिलेटेड हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। और साथ ही इस वीडियो में देखिए हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ तो प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी, कैसे आपको BARC के interview के लिए प्रिपेयर करना है, ठीक है। सेकंड सजेस्टेड बुक, इसके ऊपर मेरे पास काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, एंड स्टडी मटेरियल, इसकी हम लोग बात करेंगे। What to do and what not to do during the interview, ये बड़ा ही एक आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है जिसका मैं आपको यहाँ पर आंसर दूंगा। और Mock Interview Opportunity, आपके लिए एक Mock Interview की Opportunity है तो उसके बारे में भी मैं यहाँ पर आपसे डिस्कशन करूंगा। And your questions my answers, तो कमेंट सेक्शन में मुझे जो जनरली क्वेश्चंस मिले हैं उसके मैं यहाँ पर आंसर देने की ट्राई करूंगा। तो ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ तो मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता देता हूँ कि मैंने यहाँ पर चार बार BARC का interview exam दिया है, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन एंड नाइनटीन, ठीक है। तो मेरे पास चार interview का Experience है, मैंने दोनों कमेटी के साथ interview दिया तो मुझे पता है कि वहाँ पर किस तरह से चीज़ें होती है, किस तरह से चीज़ें पूछी जाती है। अब सबसे पहली चीज़ आती है प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के बारे में। तो देखिए BARC का जो interview होता है ना वो पूरा टेक्निकल ओरिएंटेड interview होता है। यहाँ पर एचआर वाला पोर्शन इतना नहीं रहता है। मतलब आप अगर फ्रेशर से जस्ट आप पास आउट हुए हैं स्कूल से तो आपको, अ, मूड लाइट करने के लिए, या अगर उनको लगता है कि आप नर्वस है तो दो चार क्वेश्चन आपको एचआर रिलेटेड पूछ सकते हैं, कहाँ से आए हो, कैसे आए हो, ठीक है। इस बार इस तरह की नॉर्मल बातें हो सकती है। अदरवाइज जितना जल्दी होगा वो लोग आपका टेक्निकल वाले पार्ट पे आने वाले। तो टेक्निकल वाले पार्ट पे जब वो आएंगे तो हमको टेक्निकल के लिए क्या प्रिपेयर करना है। सबसे पहली चीज़ तो वहाँ पर पूछेंगे आपसे आपके फेवरेट फाइव सब्जेक्ट, ठीक है। तो पांच सब्जेक्ट आपको रेडी करना है कि जो आप वहां पर लिख सको। सीक्वेंस कुछ इस तरह से होना चाहिए, पहला दूसरा आपका इंपॉर्टेंट है और लास्ट इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन आपका फर्स्ट वाले से ही बनेगा या फिर लास्ट वाले से बनेगा। तो यहाँ पर आप अपना सीक्वेंस जो इस तरह से रखिए जो आप जिसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल हो। एंड स्पेशली अगर आप instrumentation वाले हैं तो आपका sensors and transducer and mechanical instrumentation, instrumentation वाला जो पार्ट है, इंडस्ट्रियल instrumentation वाला जो पार्ट है वो आपका स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि उसके ऊपर तो क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ को आपको प्रिपेयर करना है। अब इसको प्रिपेयर कैसे करना है, देखिए यहाँ पर जो होता है ना, आपका जो BARC का interview होता है ना, ये आप गाइड कर सकते हैं। आप गाइड कर सकते हैं, इसका मतलब क्या, फॉर एग्जांपल मुझसे किसी ने क्वेश्चन पूछा कि what is transducer, मैंने उसको ट्रांसड्यूसर का आंसर दिया। ना ट्रांसड्यूसर का जब मैं आंसर दे रहा हूँ तो मैं अपने क्वेश्चन को एक ऐसे पॉइंट पर छोड़ूंगा, एक इंटरेस्टिंग पॉइंट पर छोड़ूंगा, सो that कि उस पॉइंट पर अगला क्वेश्चन बने। ये काम आपको करना है। तो लाइक आपने ट्रांसड्यूसर का बारे में बताया कि ट्रांसड्यूसर ही होता है, उसके बाद आप एक एग्जाम्पल दे दीजिए। लाइक आपका एलवीडीटी बेटर है मान लीजिए, तो आपने बोल दिया कि LVDT is example of transducer, तो अगला क्वेश्चन 100% श्योर हूँ कि आपका जो क्वेश्चन बनेगा वो कहाँ पर बनेगा, एलवीडीटी पे। ना फिर वो पूछेंगे एलवीडीटी क्या होता है, तो एलवीडीटी क्या होता है वो आपको बताना है। लेकिन अगेन आप इस क्वेश्चन को ऐसे पॉइंट पर छोड़कर जाइएगा जहां से आपसे अगेन क्वेश्चन बन सके, और ये आपको पता होना चाहिए कि वो क्वेश्चन अगला कहां से बनेगा। इसके लिए आपको प्रैक्टिस की रिक्वायर्ड होगी। जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, किसी भी बुक से पढ़ रहे हैं, तो आप जब भी कोई टॉपिक पढ़े, कोई भी आंसर पढ़े, कोई भी चीज़ किसी उसके बारे में पढ़ रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ रहे हैं या किसी कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आप सोचिए उस कॉन्सेप्ट को, रुकिए, सोचिए कि इसके ऊपर क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं और खुद से उन क्वेश्चंस का आंसर देने का ट्राई कीजिए। जब आप खुद से उस क्वेश्चन का आंसर देंगे तो अगेन आपने जो आंसर दिया है उसमें से आप कुछ पॉइंट्स को पकड़िए कि इनके ऊपर मुझ पर वापस से क्वेश्चन बन सकता है। तो यहाँ पर आपको इस चीज़ में बड़ा केयरफुल होना है, आपको इन डेप्थ स्टडी करना है, क्योंकि BARC का जो interview होता है ना पूरा टेक्निकल ओरिएंटेड है, तो आपको टेक्निकल में वो इतना डीप में लेकर जाएंगे, मतलब एक टॉपिक से आपसे कम से कम 8 से 10 क्वेश्चन वहां पर आसानी से पूछे जाएंगे। तो आपको उस लेवल का यहाँ पर प्रिपरेशन चाहिए। अब यहाँ पर ऐसा भी नहीं कि आपने मान लो किसी चीज़ के बारे में प्रिपेयर कर लिया बट स्टिल आपसे क्वेश्चन अगर नहीं बन रहा है, तो आपको ऐसा नहीं है कि वहाँ पर बिल्कुल गिव अप करना है, ठीक है। दो चीज़ करना है, गिव अप भी नहीं करना है और गलत आंसर भी नहीं देना है। आपको उसके बारे में लॉजिकली सोचना है। कोई अगर आपको सिचुएशन दी तो आप उसके बारे में लॉजिकली सोचिए कि यहाँ पर क्या हो सकता है और वो उनको बोलकर बताइए, ठीक है। तो हो सकता है कि बीच में वो आपको किसी चीज़ के बारे में हिंट दे दे और वहां से आपका जो क्वेश्चन है वो इजीली बन जाए। तो ये काम आपको करना है। पांच सब्जेक्ट मैंने बताया, लाइक आपका इंपॉर्टेंट क्या हो गया, सेंसर्स एंड ट्रांसड्यूसर हो गया, इंडस्ट्रियल instrumentation हो गया। मेरा इस, मेरा जो था उसमें मैं एक कंट्रोल लिखता था, एक नेटवर्क एनालिसिस और एक analogue circuits, analogue electronics. Analogue से क्वेश्चन बहुत बनते हैं, सेंसर ट्रांसड्यूसर से बहुत बनते हैं एंड कंट्रोल सिस्टम से बहुत बनते हैं। नेटवर्क एनालिसिस जनरली जो होता है आपका एक बेसिक ब्रांच है, बेसिक सब्जेक्ट है, तो इसके ऊपर जो क्वेश्चन है ये आपको कॉम्बिनेशन में पूछ लेगा। लाइक आप एनालॉग अगर यूज़ करें तो वहाँ भी नेटवर्क लगेगा, कंट्रोल में भी आपका नेटवर्क लगेगा, तो ये ऐसे अलग से क्वेश्चन नहीं पूछते, बट इनका जो है कॉम्बिनेशन यहाँ पर बनाकर पूछा जाएगा। क्वेश्चन क्या क्या पूछते हैं उसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया, आप उस लिंक पर जाकर उस वीडियो को देख लीजिएगा। और स्टिल आपके अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपका आंसर दूंगा। Now second important चीज, प्रिपरेशन कैसे करना है, इन डेप्थ प्रिपरेशन करना है, खुद से क्वेश्चन पूछिए। कोई भी बुक यहाँ पर आपके लिए परफेक्ट नहीं होगी। कई बार मुझसे बच्चे पूछते हैं सजेस्टेड बुक बताइए, स्टडी मटेरियल बताइए, कहाँ से पढ़े। देखिए आप कोई भी स्टैंडर्ड बुक उठा लीजिए, उससे पढ़ना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि हर बुक के अंदर सारा कुछ नहीं देकर रखा है।
ये जो interview है ये आपके टेक्निकल एप्टीट्यूड को चेक कर रहा है, तो आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो डेफिनेटली बुक में नहीं मिलने वाले आपको। तो आप कोई भी स्टैंडर्ड बुक उठाइए, उससे टॉपिक पढ़िए और उसके ऊपर अपना जो ब्रेन है उसको काम करने दीजिए। क्वेश्चन वहां पर पूछिए जितने ज़्यादा आप पूछ सकते हैं। तो सजेस्टेड बुक्स की अगर मैं बात करूँ तो स्टैंडर्ड बुक मैंने बोला जो आपको सूटेबल लगे। इसमें आप क्या कर सकते हैं ना कि आप ए के सहानी उठा सकते हैं, उसके अलावा आप जे बी गुप्ता की जो इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट होती है वो बुक आप यहाँ पर उठा सकते हैं। इसके अलावा आपने जो गेट का स्टडी मटेरियल आपके पास है उससे आप पढ़ लीजिए। और अगर मैं यहाँ पर आपको ऑप्शन दूँ तो गेट एकेडमी करके जो आपका यूट्यूब चैनल है उमेश दांडे वाला, मेरे हिसाब से तो आप लोगों ने देखा होगा इसको। तो गेट एकेडमी चैनल के ऊपर आप उमेश दांडे के जो लेक्चर है स्पेशली उसमें आप कंट्रोल सिस्टम वहाँ से कवर कर लीजिए, आप एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स वहाँ से कवर कर लीजिए। उसके अलावा रही बात instrumentation एंड ट्रांसड्यूसर की, तो दीप्तांशु करके वहाँ पर एक बंदा है जो उसके बारे में वीडियो बनाता है, बट मुझे जहाँ तक लगता है वो थोड़ा सा इन डेप्थ नहीं हो पाता है। तो एक ओवरव्यू अगर आपको चाहिए तो आप उसको भी टू क्रॉस या 1.5 में आप एक बार देख सकते हैं, सो that कि आपको जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर क्या हो जाए, रिकॉल हो जाए। तो एक काम तो आपको ये करना है, दूसरा काम आपको क्या उठाना है, बुक। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आएगी कि कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे आ गए मान लो जिसका आंसर आपको नहीं पता, बुक में भी नहीं मिला, तो उसके लिए क्या करें, उसके लिए बेस्ट तरीका होगा आप उस क्वेश्चन को गूगल पे टाइप कीजिए। गूगल पे जब आप टाइप करेंगे तो उसको कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ लिंक मिल जाएगी जहां से आप उस क्वेश्चन का आंसर ले लेंगे। तो दो सोर्स मैं आपको बताता हूँ जहां से आपको मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसर मिलेंगे। पहला हो जाएगा आपका क्वेरा। क्वेरा के ऊपर आपके बहुत सारे लोगों ने आंसर को पोस्ट किया होता है। सेकंड है एक रिसर्च गेट करके, जब मैं अपनी प्रिपरेशन कर रहा था तो रिसर्च गेट करके एक वेबसाइट है, तो वहाँ पर जनरली रिसर्च रिलेटेड टॉपिक्स जो होते हैं ना उनके ऊपर डिस्कशंस होता है और पेपर पब्लिश होते हैं। तो वहाँ से भी आपको कई बार आपके क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे, बेटर वे में मिलेंगे। तो ये काम आप यहाँ पर कर सकते हैं। प्रिपरेशन हो गया, सजेस्टेड बुक हो गया, प्रिपरेशन आपको इन डेप्थ करना है, अगेन मैं आपको बोल रहा हूँ, ठीक है, जो भी सब्जेक्ट की पढ़े। Now what to do and what not to do during the interview. Interview में आपको क्या करना है, interview में क्या नहीं करना है। तो देखिए जिस दिन आप interview के लिए जाएंगे ना तो आपको दो में से कोई एक पैनल अलॉट होगा, ठीक है। आप जितना जल्दी अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे उतना जल्दी आपका क्या होने वाला है, वहाँ पर interview में नंबर आने वाला है। अब जब आप interview रूम में एंटर कर रहे हो तो सबसे पहला काम जो आपको करना है वो क्या होना है कि आपके चेहरे पर स्माइल होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, नर्वसनेस नहीं होना चाहिए। Interview में जाने से पहले अपने आप को बोलिए I am confident, I am confident, ऐसा बोलिए और कॉन्फिडेंस के साथ वहां पर एंटर कीजिए। दूसरी चीज़, वहां पर जो भी आपसे डिटेल पूछी जा रही, जो भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसका ऑनेस्टली आंसर दीजिए। कई बार देखिए हमारा इंजीनियरिंग में क्या होता है ना कि कोई एक्सटर्नल आता है हमसे क्वेश्चन पूछता है तो हम हमको नहीं आता तो हम उसको घुमाने के लिए इधर उधर बोल देते हैं। ये काम बिल्कुल मत कीजिएगा, ये काम यहाँ पर नहीं करना है, क्योंकि आपके सामने जो लोग बैठे हुए हैं ना, पाँच से छः लोगों का पैनल होगा, तो ये लोग, ये जो लोग बैठे हुए हैं ना, ये अपनी अपनी फील्ड के अंदर मास्टर है। तो आप थोड़ा सा भी अगर गलत बोलेंगे तो ये उसको पकड़ लेंगे। जो चीज़ नहीं आती ऑनेस्टली और बिल्कुल पोलाइटली उनको कहिए कि सर इसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है, उसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो ये काम आप वहाँ पर कीजिएगा, ठीक है। झूठ नहीं बोलना interview के दौरान, जो नहीं आता उसको मना कर दीजिए, या उसके ऊपर अगर आप सोच सकते हैं, आपको अगर उसको प्रॉब्लम को अगर आप ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है, तो ब्रेक करिए अलग अलग पार्ट्स में और उसके बारे में जो सॉल्यूशन आपको लगता है सजेस्टेड वो उनको बताइए, और ये भी बता दीजिए अगर आप उसके बारे में श्योर ना हो तो I am not sure, और अगर आप श्योर हो तो अपनी बात से हटना नहीं है, ठीक है ना।
और उस केस में अगर मान लीजिए आप श्योर है और आप अपनी बात से हट नहीं रहे, लेकिन अगर आपका आंसर गलत है तो वो आपको एक ऐसी सिचुएशन दे देंगे, ठीक है, जिसको वो आपको अप्लाई करने को बोलेंगे। तो वहाँ पर आप जब अप्लाई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ मेरा ये जो पार्ट था ये ठीक नहीं था, ठीक है। तो ये इस तरह की कुछ चीज़ें यहाँ पर करना है। ना Mock Interview के बारे में मैं बात करता हूँ, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा अगर आपके लिए। अगर आप फर्स्ट टाइम interview के लिए जा रहे हैं BARC का, तो Mock Interview एक मेरे हिसाब से देना चाहिए। अभी Mock Interview कैसे दें instrumentation के लिए, तो इतनी कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं। इसके दो तरीके मैं आपको बताता हूँ। पहला तो क्या होगा आपका ऑफलाइन। ऑफलाइन कैसे दें? आप जहां भी रहते हैं, जिस भी सिटी में रहते हैं, आपके यहाँ पर जो भी गेट का एक अच्छा कोचिंग सेंटर है वहाँ पर जाइए, वहाँ के जो फैकल्टीज़ है उनसे बात कीजिए, जो एक्सपीरियंस्ड फैकल्टीज़ है उनसे आप बात कीजिए कि सर मेरा BARC के अंदर interview है और उसके लिए मुझे Mock Interview का प्रिपरेशन करना है एंड मैं चाहता हूँ कि आप हमारा एक Mock Interview लें। तो अगर वो चीज़ एग्री करते हैं तो जो भी वो आपका चार्ज लेंगे पंद्रह सौ दो हज़ार जो भी ले, वो Mock Interview आप दीजिए, क्योंकि उनको क्या है टेक्निकल नॉलेज काफ़ी अच्छा होगा, वो पढ़ाते हैं, उनको इंडस्ट्रीज़ का नॉलेज होता है। तो वहाँ पर आपका जो एक Mock Interview होगा ना, तो उससे आपको चीज़ें पता चलेगी कि आपका परफॉर्मेंस कैसा है और आपका कौन-कौन सा एरिया है जहाँ पर आप इंप्रूव कर पाते हैं। क्योंकि जनरली जब हम किसी टॉपिक को पढ़ते हैं तो एक हम जो बुक से पढ़ रहे हैं उससे हमको एक पॉइंट ऑफ व्यू मिलता है, लेकिन सेम क्वेश्चन अगर कोई टीचर हमको समझा रहा है, सेम टॉपिक अगर कोई टीचर हमको समझा रहा है, तो वहाँ से हमको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें सीखने को मिलती है। तो Mock Interview में यही होगा कि जब आपसे किसी टॉपिक के ऊपर उन्होंने कुछ क्वेश्चन पूछा तो उनके दिमाग में क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं वो भी आपको यहाँ पर क्या लग जाएगा, आइडिया लग जाएगा उनके एक्सपीरियंस के बेसिस पे। तो ये काम आप कर सकते हैं अगर आप ऑफलाइन करना चाहे तो। सेकंड, मैंने भी यहाँ पर इस बार ट्राई किया है कि चलो आप लोगों के लिए थोड़ा सा यहाँ पर एक ऑनलाइन वाला प्लेटफॉर्म मैं रेडी करूँ। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपका interview लूँ ऑनलाइन, तो हम लोग यहाँ पर ऑनलाइन वे से भी जा सकते हैं। अब इसमें क्या होने वाला है देखिए, इसमें सबसे पहला काम तो क्या करना पड़ेगा कि अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपको मुझे पहले से बताना पड़ेगा कि सर मैं इसके लिए इंटरेस्टेड हूँ, तो मुझे अपना जो टाइम है, शेड्यूल है, उसमें से मुझे टाइम निकालना पड़ेगा आपके लिए। तो पहला काम तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर लेट से मैं एक आपका एक google form जो है उसका लिंक मैं डाल देता हूँ यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहला काम तो आप यहाँ पर क्या कीजिएगा, google form को फिल कीजिएगा। google form में जो डिटेल्स होगी उसके बेसिस पे मैं आपको एक मेल करूँगा, या आप मुझे एक मेल कर दीजिएगा। जैसे आप फॉर्म को फिल कर दे तो उसके बाद आप मुझे अपना मेल कर दीजिएगा, आपका नाम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपका ईमेल आईडी, ईमेल आईडी तो आ ही जाएगा मेल करोगे तो, ठीक है। तो वो डिटेल जो है आपकी interview रिलेटेड डिटेल जो है उसको आप मुझे क्या कर दीजिए, यहाँ पर मेल कर दीजिए। नाउ जैसे ही आप इस डिटेल्स वगैरह को मुझे मेल करेंगे, इसके बाद हमारी तरफ से आपके पास एक कॉल आ जाएगा, ठीक है, जिसमें आपको interview के लिए क्या-क्या चीज़ें करना है, क्या-क्या नहीं करना है, या interview के पहले के जो आपके डाउट्स हैं उन सब चीज़ों को यहाँ पर आपको क्लियर किया जाएगा। ऑन कॉल मैं ही आपसे कॉल पे बात करूँगा। उसके बाद यहाँ पर आपका एक जो interview का डेट है उसके बेसिस पे हम लोग एक डेट डिसाइड करेंगे जहाँ पर हमारा जो होगा वो क्या होगा, Mock Interview होगा। Mock Interview आपका कैसे होगा, जूम के ऊपर हम लोग Mock Interview लेने वाले हैं, ठीक है। तो जूम ऐप आपको डाउनलोड करना पड़ेगी, इसके ऊपर हम क्या करेंगे, Mock Interview सेशन रखेंगे। Mock Interview का जो सेशन है ये डिपेंड करेगा कि आप किस तरह से क्वेश्चंस के आंसर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये जो सेशन है आपका थर्टी मिनट से लेकर तो आपका वन आवर तक का भी हो सकता है, ठीक है। तो ये अपना सेशन होगा।
नाउ ये जो Mock Interview आपका ख़त्म होगा, इसके जस्ट बाद उसी जूम कॉल के ऊपर मैं जो है मेरा जो ऑब्जर्वेशन रहा है आपसे रिलेटेड कि कहाँ कहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है, कौन-कौन से टॉपिक में आपने मिस्टेक्स करी है, ठीक है, कौन सा एरिया जहाँ पर आप ज़्यादा इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, तो वो सारा जो मेरा एनालिसिस है, मेरे अकॉर्डिंग जो एनालिसिस है वो मैं आपको वहाँ पर समझा दूंगा। आपके अगर कोई भी क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, तो वो भी आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं, तो मैं ट्राई करूँगा कि मैं बेस्ट पॉसिबल वे में आपके जो क्वेश्चन है उनको आंसर दे सकूँ। और साथ में ये प्रोसेस होने के बाद भी आप मुझसे व्हाट्सएप पे कंटिन्यूसली कनेक्टेड रह सकते हैं। कब तक रह सकते हैं? जब तक कि आपका interview नहीं हो जाता। तो उस ड्यूरेशन में भी अगर आपका कोई कॉल आता है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर चीज़ें पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर भी आपके आंसर्स का रिप्लाई करने वाला हूँ। तो ये तो हुआ बात Mock Interview का। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आती है कि जब ये आप google form वगैरह भरेंगे तो इसके लिए मैंने एक छोटी सी फ़ीस रखी है, क्योंकि यहाँ पर देखिए मेरा जो टाइम है वो यहाँ पर चीज़ें कंज्यूम हो रही है, तो इसका फ़ीस जो है वो रखा है मैंने आपका फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो अगर आप इस चीज़ के लिए इंटरेस्टेड है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करने के लिए इंटरेस्टेड है, तो आप google form फिल कीजिएगा और उसके बाद आपको जो है बैंक अकाउंट डिटेल्स मिल जाएगी, वहाँ पर आप इसको ट्रांसफ़र कीजिएगा एंड उसके बाद ये जो पूरी प्रोसेस है इसको अपन वहाँ पर डील करेंगे, ठीक। और अगर मान लीजिए आप पैसा पे नहीं करना चाहते, आपके कोई डाउट्स है, आप मुझसे पूछना चाहते हैं, तो आप जो मेल आईडी है, मेरी मेल आईडी है हमारी यहाँ पर concept dot builder zero one at the rate Gmail dot com, इसके ऊपर आप अपना कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर आप यूट्यूब में कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं, तो मैं ट्राई करूंगा बेस्ट पॉसिबल वे में कि आपके आंसर का जल्दी से जल्दी, क्वेश्चन का जल्दी जल्दी मैं क्या कर सकूं, आंसर दे सकूं। तो ये तो ओवरऑल डिस्कशन हुआ आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन वाला जो मॉक हुआ, ठीक है, स्ट्रेटेजी मैंने आपको बता दी। Now your question my answer. तो मुझे जो कमेंट सेक्शन है उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसमें से कुछ क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। एक तो यही था कि आपका how to contact you, तो एक तो ये वे हो गया और दूसरा वे हो गया आपका ऑनलाइन मोड से, यहाँ से आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के बारे में क्वेश्चन था, तो मैंने आपको बताया इन डेप्थ आपको पढ़ना है, हर एक टॉपिक को आपके माइंड में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उनका आंसर आपको खोजना है, कैसे भी करके खोजना है, ठीक है ना, क्योंकि वही क्वेश्चन जो होंगे वो सामने वाला ही बनाएगा, ठीक। तो ये काम आपको करना है और इसमें मेरे हिसाब से हेल्पफुल आपका ये रहेगा मॉक टेस्ट, क्योंकि जब आप Mock Interview में बैठेंगे तो आप जब किसी चीज़ का आंसर दे रहे हैं तो उसके ऊपर क्या क्वेश्चन बन सकता है वो हम आपसे यहाँ पर पूछ सकते हैं, ठीक। नाउ एक और एक और जो दुखती नस है उसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चन आते, क्वेश्चन आते हैं, लाइक सर आपने कितनी बार interview दिया है और क्या कोई स्पेसिफिक रीज़न है कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ या सिलेक्शन हुआ, उसके ऊपर क्वेश्चन होता है। तो पहली चीज़ तो मैंने जो interview दिया है चार बार दिया है, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन एंड नाइनटीन, ठीक है। तो इसमें मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, ठीक है। अब क्यों नहीं हुआ उसके पीछे भी मैं रीज़न दे देता हूँ। हालांकि फेलियर का कोई रीज़न नहीं होता, बट स्टिल आपको जानना ज़रूरी है कि क्या गलतियाँ मैंने की जो आप नहीं करेंगे। देखिए फर्स्ट टाइम जब मेरा interview हुआ था उस टाइम पर मैं सीरियस नहीं था इस जॉब के बारे में, क्योंकि मैंने BARC के बारे में इसके पहले कभी सुना नहीं था, फ्रेंकली स्पीकिंग। तो मैं यहाँ पर सिर्फ एक एक्सपीरियंस पॉइंट ऑफ व्यू से गया था कि चलो ठीक है घूम कर आते। लेकिन जब मैं पहली बार interview के लिए गया BARC के अंदर, तो वहाँ का जो interview हुआ ना, उसने मेरी आंखें खोल दी। मतलब इतना बेस्ट interview था वो मेरे लाइफ का कि आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए जो आज तक आपने कभी सोचे नहीं। टेक्निकल में आपने चार साल पढ़ा है, लेकिन आज तक ऐसे क्वेश्चंस आपके सामने नहीं आए जो क्वेश्चन वहाँ पर आए। तो पहली बार तो सिलेक्शन का वही रीज़न था कि मैं इतना सीरियस था नहीं, प्रिपरेशन मैंने प्रॉपरली किया नहीं था। और दूसरा जो मेरा स्टार्टिंग से पॉइंट ऑफ व्यू रहा है, बिजनेस वाला माइंड रहा है मेरा, तो मैं हमेशा से बिजनेस करना चाहता था, तो इसके लिए मैंने इतना कोई वो नहीं किया। उसके बाद यहाँ पर आता है सेवनटीन्थ वाला। सेवनटीन्थ वाला जो मेरा टू थाउजेंड सेवनटीन का जो मेरा interview है वो काफ़ी अच्छा गया था। बट एक मार्जिन देखिए, आपका हंड्रेड टू हंड्रेड लोगों को उस टाइम पर बुलाया था और उसमें से अराउंड पाँच छः लोगों का सिलेक्शन हुआ था, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाती चीज़ें। तो इस वाले सिलेक्शन में जो सेवनटीन्थ वाला था उसके अंदर मेरा जो स्कोर था वो काफ़ी नियर था जो कट ऑफ गया था interview का, बट उस टाइम मैं सिलेक्ट नहीं हो पाया। Interview काफ़ी मेरा अच्छा गया था, लगभग वन एंड हाफ आवर मेरा interview चला था। एंड उसके बाद जो 2018 वाला था, ये वाला interview मेरा ठीक ठाक नहीं गया था, ये लगभग 40 टू 45 मिनट्स के अंदर interview खत्म हो गया था। तो टेक्निकल कुछ ऐसे क्वेश्चंस आए या कुछ ऐसे वीक एरियाज थे जिनके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चंस मुझसे पूछे गए। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि गेट का जो सिलेबस होता है ना, उससे अलग क्वेश्चंस भी यहाँ पर बनेंगे। लाइक गेट के अंदर हमारे जो होते हैं वो वॉल्स के बारे में कोई डिस्कशन नहीं होता कि वॉल कौन से होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, तो वॉल्स के बारे में भी क्वेश्चन बन सकते हैं। जो मेरा लास्ट interview रहा है 2019 वाला, उसके ऊपर मुझे कंट्रोल वॉल्स के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, लाइक कितने टाइप के कंट्रोल वॉल्स होते हैं, उनकी जो प्रोफाइल होती है वो कैसी होती है, ठीक है, और उसके ऊपर बहुत सारे अलग अलग क्वेश्चन पूछे गए, कौन सी एप्लीकेशन के लिए कौन सा कंट्रोल वॉल यूज़ करना चाहिए, ये सारे क्वेश्चन पूछे गए। हाँ, तो लास्ट interview पे आते हैं। लास्ट वाला interview जो था मेरा वो बहुत अच्छा जा रहा था, स्टार्टिंग से लगभग फोर्टी फाइव मिनट से वन आवर तक बहुत अच्छा interview किया। बट लास्ट में जो एक और पैनल मेंबर है, मतलब टोटल छः पैनल मेंबर थे, तो स्टार्टिंग में तीन चार लोगों ने अपना काम कर चुके थे, बट लास्ट वाला जो मेंबर आया उसने मुझसे कुछ एनालॉग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे एंड उस टाइम पर मेरे से तीन या चार क्वेश्चन पूछे थे और उसमें से मेरा एक ही क्वेश्चन मेरे से बन पाया था, वो चार क्वेश्चन नहीं बन पाए। तो स्टार्टिंग में मुझे लग रहा था कि बहुत अच्छा गया है और उन्होंने वो इंप्रेस्ड भी थे, बट लास्ट मोमेंट पर वो चीज़ उतनी बेटर वे में हो नहीं पाई एनालॉग वाला, तो वो जो लास्ट इंप्रेशन है वो थोड़ा सा बिगड़ गया, ठीक है। सो दैट्स वाई यहाँ पर इस वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ और मेरा जो लास्ट स्कोर रहा था वो मेरा रहा था 580, ठीक है, और सिलेक्शन था 602 पे। मतलब ऑलमोस्ट अगर आप हंड्रेड में से कंपेयर करें तो टू मार्क्स का यहाँ पर डिफरेंस रह गया था, जिस वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो ये कुछ चीज़ें हैं। अब कुछ यहाँ पर जो मैंने मिस्टेक्स करी, लाइक लास्ट वाला जो interview का मैं बता रहा हूँ आपको कि स्टार्टिंग से पूरा बेटर गया, लास्ट में तीन चार क्वेश्चन नहीं बने। अब यहाँ पर आपको एक काम करना है कि अगर लगातार आपको एक या दो क्वेश्चन नहीं बनता है तो आप कुछ उनको ऐसा कुछ बोलिए टेक्निकली, लाइक लाइक कोई कोई आपसे एक टेक्निकल क्वेश्चन पूछा और उसका आंसर आपको नहीं पता, लेकिन वहाँ पर आप कुछ बोलने का ट्राई कीजिए उससे रिलेटेड, और कुछ एक ऐसा वर्ड उसके अंदर इंसर्ट कर दीजिए जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन हो, जिसके बारे में आपको नॉलेज हो, ठीक है। कोई भी एक लाइक ट्रांसड्यूसर के बारे में पूछ रहे हैं तो जैसे फिर पैसा पहले मैंने एक एग्जांपल दिया था आपको कि एलवीडीटी आपने बोल दिया, तो ऐसे ही कुछ वहाँ पर इंसर्ट कर दीजिए जिसके बारे में आपको इन डेप्थ नॉलेज हो। तो अगला क्वेश्चन हो सकता है कि आपके, आपसे उसके ऊपर बने और आप उसका आंसर दे पाएंगे, ठीक है। तो ये ओवरऑल मेरा यहाँ पर डिस्कशन रहा है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी समस्या है, तो आप बिल्कुल बेझिझक आप मुझे इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपके सारी क्वेरीज का यहाँ पर आंसर देने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं मॉक के लिए तो आप मुझे बताइएगा, बिल्कुल हम लोग टाइम निकालेंगे और आपकी जो पूरी मदद है वो हम लोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम एंड ऑल द बेस्ट.